असलाम ओलेकुम प्यारे बच्चों मेरे आप सब खेरियत से होंगे हमारा सब्जेक्ट जो है यह इंगलेश क्लास सेवन्थ है और हमारा टॉपिक जो है लिटल गर्ल है हम आज इसका अगला पेराग्राफ करेंगे हावर्स लेटर वेन ग्रेंड मादर है रॉप्ट हर इन शोल रॉप्ट हर इंद रॉपिंग शियर्द शोल क्लांग्ट हो साफ बड़ी यानि कि गान टूपना बात जब माने ग्रेंड मादर ने दाजी ने को क्या किया एक स्वाल से बांदिया और उसकी जो ननी सी बाडी थी दिए न साब चोटे बचों कि बारी होते है तम लाइम होते हैं साफ ठीक है वो समय सिमिट के रह गही ओटर में फॉध फादर पॉर शीनी कि इसकी लेते हुए साफ़क क्यों गवें इसकी लेना धिकना है आई एक लेते हुए आपने आप से आप से और आने पैरेंट को या fathers को किसलिए बनाया है here's a clean hangy darling blow your nose go to sleep but you will forget all about it in the morning उसने का कि वाई एक रुमाल उसने दी है ना उसने का पेटा यह रुमाल लो और आपनी ना क्या करो साफ करो और जाओ सो जाओ सुबहर तुम सब क्या करोगी बूल गई होंगी I try to explain to father यानि कि मैंने अपने बाप से कहना चाओ but it was too upset to listen to not यानि कि बाप को इतना जारा गुसा था कि वो कोई भी बात सुनने के लिए तयार नहीं था but the child never forget लेकन बच्चे जो हैं वो कभी बात नहीं बोलते हैं next time she saw him she quickly put hands behind her back and a red color flew into her cheeks next time जब उसने उसको देखा है ना यानि कि शुबा में जब उसने देखा तो क्या हुआ उस ने अपने हाथ एकदाम कमर की पीछे राख लिये और उसके गाल जो थे वो क्या होगे थे बिलकुल सुरुख हो गए जै किस से तर से suddenly suddenly one day mother became ill and she and grandmother went to hospital यानि कि एक दिन जा बचानक मा बीमार हो गई और वो दादी उसको लेके कहां गई अपनी उनकी जो एक खाना बनाने वाली इसके नाम अलाइस था उसके साथ थी और वाइस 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 पूटिंग उसको लारी थी उसकी वो जो मेरी थी या खाना बनाने वाले जो थी वो जब उसको लारी थी तो अचानक वो क्या होगे एक तम से तर गई आज के लिए इतना ही बाकी कलोड पढ़ेंगे खुदा आफिस